Azamgarh में समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी धर्मेंद्र यादव के विरुद्ध आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन का मुकदमा दर्ज किया गया है। सपा प्रत्याशी धर्मेंद्र यादव 22 मार्च को जिले के मेंहनगर विधानसभा क्षेत्र में निर्वाचन आयोग की अनुमति से अधिक गाड़ियां लेकर चल रहे थे। चुनाव आयोग की गाइडलाइन के अनुसार आदर्श आचार संहिता लग जाने के बाद प्रत्याशियों के काफिले में 10 से अधिक गाड़ियां नहीं चल सकती। वहीं धर्मेंद्र यादव के काफिले में 42 से अधिक गाड़ियां थीं। इसी आधार पर नगर थाने में धर्मेंद्र यादव के साथ 42 अन्य लोगों के विरुद्ध भी मुकदमा दर्ज किया गया है।
सपा के कैंडिडेट धर्मेंद्र यादव के विरुद्ध एक एनसीआर दर्ज करी गई है। ये 188 आईपीसी और 171 एच आईपीसी के अंतर्गत करी गई है। इनके पास 10 गाड़ियों की अनुमति थी, परंतु 40 से अधिक गाड़ियों का काफिला था, जो एक से एक गाड़ी सटाकर सभी लोग चले आ रहे थे। इनको 10 गाड़ी के बाद 100 मीटर का फासला रखना था, उसका अनुपालन नहीं किया और इस उल्लंघन के लिए इनके विरुद्ध ये एनसीआर दर्ज करी गई है।